दोस्तों, IND ACADEMY में आप लोगों का स्वागत है। आज Current Affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए 7 से 8 जुलाई के Current Affairs को कवर किया जा रहा है। तो चलिए अपन देखते हैं 7 से 8 जुलाई के Current Affairs को। सबसे पहला क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार द्वारा विधानसभा में अपनी उपस्थिति के लिए मंत्रियों और विधायकों के दैनिक भत्ते को बढ़ाने का फैसला किया गया है। तो अभी हाल ही में पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा, किस सरकार द्वारा? पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा विधानसभा में उपस्थित उनकी उपस्थिति के लिए मंत्रियों का दैनिक भत्ता तीन हजार रुपये और जबकि विधायकों का दैनिक भत्ता दो हजार रुपये बढ़ाने का फैसला लिया है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी पश्चिम बंगाल। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि किस संस्था द्वारा अनुसंधान और विकास के लाभों का दोहन करने के लिए एन एस I L नामक नई शाखा को शामिल किया गया है। ऑप्शन दिए हैं D R D O, R B I, ISRO और इरडा। तो अभी हाल ही में इसरो द्वारा अनुसंधान और विकास के लाभों का दोहन करने के लिए एन एस I L नामक नई शाखा को शामिल किया है। एन एस I L का फुल फॉर्म है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड। यह लॉन्च अंतरिक्ष उत्पादों के व्यवसायीकरण को बढ़ावा देगा। ठीक है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी इसरो। इसरो की अगर अपन बात करें तो इसरो की स्थापना 15 अगस्त 1969 को हुई थी। इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। वर्तमान में इसके चेयरपर्सन के शिवन हैं। इसरो का full form Indian Space Research Organisation है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि यू, यूनेस्को की विरासत स्थल सूची में किस शहर को शामिल किया गया है। तो अभी हाल ही में यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल सूची में भारत के जयपुर शहर को शामिल किया गया है। और यहीं पे एक और फैक्ट आपको बता दें कि ईरान का एक शहर है बेबीलोन, उसको भी शामिल किया गया है। तो ठीक है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए जयपुर। यूनेस्को की अगर अपन बात करते हैं, यूनेस्को का फुल फॉर्म है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. इसकी स्थापना 1945 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर पेरिस में है। वर्तमान में इसके डायरेक्टर जनरल आंद्रे अजोले हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, यूरोपीय केंद्रीय बैंक का नया प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? यूरोपीय केंद्रीय बैंक का नया प्रमुख, तो अभी हाल ही में क्रिस्टीन लेगार्डे को यूरोपीय केंद्रीय बैंक का नया प्रमुख नियुक्त किया गया है। क्रिस्टीन लेगार्डे वर्तमान में आईएमएफ की महानिदेशक भी हैं और किसी भी यूरोपीय केंद्रीय बैंक की प्रमुख बनने वाली क्रिस्टीन लेगार्डे प्रथम महिला भी बन गई हैं। अब हम यूरोपीय केंद्रीय बैंक की बात करते हैं। इसकी स्थापना 1998 में की गई थी। यह यूरो मुद्रा वाले 19 देशों का केंद्रीय बैंक है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी क्रिस्टीन लेगार्डे।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि डिजिटल उड़ान अभियान किन दो कंपनियों के मध्य समझौता है? तो डिजिटल उड़ान अभियान डिजिटल साक्षरता अभियान के तहत एक कार्यक्रम है जो रिलायंस और फेसबुक के मध्य एक समझौता है। इसका मुख्य उद्देश्य पहली बार इंटरनेट इस्तेमाल करने वाले उपभोक्ताओं को साक्षर करना और उनमें समझ विकसित करना है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, रिलायंस और फेसबुक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस कब मनाया जाता है? तो अभी हाल ही में 6 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस मनाया गया है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, 6 जुलाई। ठीक है, पिछले वीडियो में जुलाई के दिवसों को कवर किया गया है। इसमें मुख्य दिवस है जीएसटी दिवस, 1 जुलाई को मनाया जाता है। एसबीआई का चौंसठवां स्थापना दिवस भी 1 जुलाई को मनाया गया और 1 जुलाई को डॉक्टर्स डे भी मनाया गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं कि किस देश ने सरकारी कार्यालयों में नकाब पर प्रतिबंध लगाया। तो अभी हाल ही में ट्यूनेशिया सरकार ने सरकारी कार्यालयों में नकाब पर प्रतिबंध लगा दिया है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, ट्यूनेशिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि हांगकांग सरकार ने चक्रवात प्रभावित उड़ीसा को कितने मिलियन डॉलर की सहायता दी है? तो अभी हाल ही में आपको पता है कि उड़ीसा में एक चक्रवात आया था जिसका नाम फानी है। ठीक है, तो अभी हाल ही में हांगकांग सरकार द्वारा 9 मिलियन डॉलर की सहायता चक्रवात प्रभावित उड़ीसा राज्य को दी गई है। तो इसका सही आंसर है 9 मिलियन डॉलर हांगकांग सरकार। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि रेल बजट और केंद्रीय बजट को एक साथ कब से पेश किया गया? तो ये स्टैटिक क्वेश्चन भी है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अभी तक क्वेश्चन ये पूछा जाता था कि रेल बजट और केंद्रीय बजट को कब से पृथक किया गया। तो आपको पता है एकवर्त समिति के द्वारा 1924 के द्वारा इसको पृथक किया गया था, लेकिन 2016 से इस प्रथा को समाप्त करते हुए दोनों को एक साथ पेश किया जाता है। तो रेल बजट और केंद्रीय बजट को एक साथ कब से पेश किया जा रहा है? 2016 से। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 2016। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि भारत में पहली बार हाइड्रोजन संचालित बसें कहाँ चलाई जाएंगी? तो अभी हाल ही में घोषणा की गई है कि भारत में दिल्ली में, भारत के नई दिल्ली में जो राजधानी है वहाँ पर हाइड्रोजन संचालित बसें चलाई जाएंगी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी दिल्ली। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि भारत में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय सैन्य खेलों का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो भारत में पहली बार 6 से 14 अगस्त 2019 के मध्य जैसलमेर राजस्थान में अंतर्राष्ट्रीय सैन्य खेलों का आयोजन किया जाएगा। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी जैसलमेर सेना का दक्षिणी कमान मुख्यालय है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि किसी वर्ल्ड कप में 5 शतक लगाने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज कौन है? तो किसी भी मतलब कि अपने किसी वर्ल्ड कप में पांच शतक लगाने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज भारतीय टीम के खिलाड़ी रोहित शर्मा बन गए हैं। तो इसका सही आंसर है आंसर सी रोहित शर्मा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जन चौपाल कार्यक्रम किस राज्य सरकार द्वारा घोषित किया गया? तो अभी हाल ही में छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा जन चौपाल कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी छत्तीसगढ़। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि भेल का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक किसे नियुक्त किया है? भेल का अभी हाल ही में अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक नलिन सिंघल को नियुक्त किया है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी नलिन सिंघल। यहाँ पे गलत लिख दिया, इसको ऑप्शन बी कर लेना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा, भेल के बारे में हम आपको बता दें कि भेल की स्थापना 1964 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और वर्तमान में इसके चेयरमैन अतुल शोभिती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में आईबीपीएस के निदेशक के रूप में आईबी आईबीपीएस फुल फॉर्म है institute of banking personnel selection. तो अभी हाल ही में आईबीपीएस के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो अभी हाल ही में बी हरदीश कुमार को। इसका सही आंसर है option B, B Hardish Kumar को आईबीपीएस के निदेशक के रूप में नियुक्त किया है। तो ये है हमारा आज का वीडियो। उम्मीद है आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आया होगा और आप लोगों को हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you for watching, have a good day.